Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में एक बार फिर से एक नई अपडेट आई है, जिसको लेकर आप सभी लोग बार बार पूछ रहे थे। तो ये अपडेट जो है सुप्रीम कोर्ट से और बहुत बड़ी खबर है, जो आप लोगों की सुनवाई 14 जुलाई को होने वाली थी। आप सभी लोग काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे थे कि 14 जुलाई को सभी डेट लगी हुई हैं जस्टिस यू यू ललित जी की बेंच में, जिसकी सुनवाई अब 14 जुलाई को नहीं होगी। और इसके अलावा दोस्तों, त्रुटि सुधार का जो केस था उसकी याचिका खारिज हो गई है, नई कॉज लिस्ट आ गई है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो क्लास को एंड तक जरूर देखेगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। साथ ही साथ दोस्तों, टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया गया है, जैसे ही कोई अपडेट आएगी तुरंत आप लोगों को उसके लिए टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाना है। तो दोस्तों, हम लोग बात कर रहे हैं आपके उनहत्तर हज़ार भर्ती के सभी मामलों के बारे में, चाहे वो आपका कट ऑफ का मामला हो, इसके अलावा जो भी अन्य मुद्दे लगे हुए हैं उन सभी मामलों को लेकर के अपडेट आई है कि चौदह जुलाई को जो आपकी सुनवाई होने वाली थी वो अब चौदह जुलाई को नहीं हो पाएगी, क्योंकि कुछ अल्टरनेट जज बैठ रहे हैं, ऑनलाइन सुनवाई चल रही है, तो इसके अंतर्गत ये फिर से इसमें बदलाव हो गया है। और आप सामने देख सकते हैं कि जो आपकी सुनवाई चौदह को होने वाली थी, इसकी सुनवाई अब पंद्रह जुलाई को होगी। एक दिन के बाद दोस्तों, जी हाँ, ये आपकी सुनवाई अब पंद्रह जुलाई को होगी। सभी पक्षों ने अपने अपने वकील भी लगभग लगभग तय कर लिए हैं, आप लोगों को उसके बारे में पता लग गया होगा। लगभग कुल मिलाकर लगभग चौदह पंद्रह वकील ऐसे हैं जिसमें सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल व अन्य लोग भी अपना पक्ष रखने के लिए ज़रूर आएंगे। तो हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि पंद्रह जुलाई की जो सुनवाई होने वाली है ये फाइनल सुनवाई हो सकती है। इसके अंतर्गत आपके जो भी मामले होने वाले हैं, जितने भी मामले हैं वो सभी इसी के अंतर्गत लगाए गए हैं। और ये आपका वर्चुअल कोर्ट नंबर टू में आइटम नंबर एट्थ से लेकर के लगभग आपके 18 तक के जितने भी सेवन एट्थ से लेकर के सभी मामले जो हैं आपके उनहत्तर हज़ार भर्ती से ही संबंधित हैं। तो उम्मीद कर सकते हैं कि अगर सुनवाई सही समय पर प्रारंभ होती है और सभी पक्षों को मौका दिया जाता है कम से कम समय में, तो आपकी ये पूरी सुनवाई पंद्रह जुलाई को ही पूरी हो जाएगी। फैसला चाहे जब आए, लेकिन इसको लेकर भी चूँकि जस्टिस यू यू ललित जी की बेंच है, तो उम्मीद कर सकते हैं कि जो भी मामला होगा जल्द से जल्द फाइनल हो जाएगा, यही हम लोग उम्मीद कर सकते हैं। इसके अलावा त्रुटि सुधार को लेकर बताया जा रहा कि किसी भी प्रकार की त्रुटि को ना सुधारने के लिए एक फैसला आया है, एक ऑर्डर आया है, जिसके बारे में आप सभी लोगों को पता लग गया होगा। यही कुछ आप लोगों को अपडेट देनी थी। इसके अलावा बीएड मुद्दा भी काफ़ी ज़्यादा इस समय जोर पकड़ रहा है। बीएड को लेकर के मामले की सुनवाई भी हुई थी अभी कोर्ट में हाल ही में, इसकी डेट भी आपकी चौदह जुलाई लगी थी, जो कि पंद्रह जुलाई को इसकी भी सुनवाई होगी। सभी मामलों की सुनवाई से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट न्यूज़ मिलेगी उसके लेकर आपको तुरंत अपडेट कर दिया जाएगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसके अलावा आपकी आगे तैयारी भी जल्द ही प्रारंभ कर रहे हैं। यूपी पुलिस में वैकेंसी आई है, आप लोगों को पता लग गया होगा। अगर आप लोग चाहते हैं उससे रिलेटेड कोई जानकारी आपको दी जाए तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते रहिएगा। सटीक जानकारी के लिए चैनल से जुड़े रहिएगा। Thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।